कोरोना काल में भले ही सरकार ने मास्क पहनना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अनिवार्य कर रखा है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग इसका पालन सही नहीं कर रहे हैं। मास्क नहीं पहनने वालों के खिलाफ चालान करने की ज़िम्मेदारी Jaipur नगर निगम को दे रखी है। इसी के तहत Jaipur नगर निगम की ओर से सेंट्रल पार्क में बिना मास्क मॉर्निंग वॉक करने आए लोगों के चालान काटे गए। इसके अलावा नगर निगम टीम ने एसएमएस अस्पताल के सामने मेडिकल स्टोर पर भी मास्क नहीं पहनने वालों के चालान काटे हैं।